हेलो स्टूडेंट, मैं दीक्षा, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। मध्य प्रदेश लोक सेवाएं आयोग के द्वारा MPPSC 2022 के मेंस की परीक्षा चल रही है। उस परीक्षा के अंतर्गत अभी तक जीएस पेपर फर्स्ट कंप्लीट किया गया, जीएस पेपर सेकंड कंप्लीट हुआ और आज का जो जी पेपर है वह जीएस पेपर थर्ड का पेपर है। तो आज के जो पेपर है उसके बारे में जानेंगे कि किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए। चलिए तो देखते हैं कि किस तरीके के क्वेश्चन का पैटर्न रहा। तो इसमें उसी तरीके का पैटर्न है कि यह तीन घंटे का है, टोटल तीन सौ मार्क्स है और यह इसमें तीस लघु तीस अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं जो कि पंद्रह से बीस शब्दों में आपको इसके आंसर देने हैं। तो ये इसमें क्वेश्चन पैटर्न में कुछ बदलाव रहा है और पहले जो क्वेश्चन पूछे जाते थे वो पंद्रह क्वेश्चन पूछ रहे थे। चलिए तो देखते हैं कि किस तरीके का क्वेश्चन पैटर्न में बदलाव रहा है, जिसमें पहला क्वेश्चन आता है कि ऊर्जा की इकाई वही है जो कार्य की है, क्या यह वाक्य सही है या गलत? Energy has the same unit as that's of work, is this sentence true और फॉल्स, इससे रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि निर्वात में प्रकाश की गति कितनी होती है और क्या यह अलग अलग माध्यमों के लिए अलग अलग होती है। इन सभी का आपको उत्तर पंद्रह से बीस शब्दों में आपको उत्तर देना है। What is the speed of light in vacuum, it is is it different for different medias, इसके अंतर्गत है। फिर आता है आपका थर्ड नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि विद्युत धारा की ए आई इकाई क्या है, what is the S I इकाई क्या है, what is the S I unit of electric current. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ नंबर का आता है कि रासायनिक परिवर्तन के उदाहरण दीजिए, give examples of chemical change. फिर आता है फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन जिसके अंतर्गत पूछा गया है कि मॉर्फिन को कभी कभी अहिफेनी या ऑफिएट्स क्यों कहा जाता है, why is morphine sometimes referred to as a opiate. फिर आता है सिक्स नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि एम कोश या कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या क्या होगी, what will be the maximum number of electrons in M cells या ऑर्बिट, इसके अंतर्गत है। फिर आता है आपका सेवन नंबर का क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है कि अधिकांश जीवाणु कोशिकाएं कोशिका भित्ति किस पदार्थ की होती है, most of the bacterial cell walls are made up of which substance, इसके बारे में है। फिर आता है आपका एट नंबर का क्वेश्चन कि किण्वन को परिभाषित कीजिए, डिफाइन फर्मेंटेशन के बारे में है। फिर आता है नाइन नंबर का क्वेश्चन कि सेवेंटी एस एवं एटी एस राइबोसोम में एस क्या दर्शाता है, तो what does S indicate in seventy S and eighty S ribosome. अब आता है टेन नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि हाइब्रिड कंप्यूटर क्या होते हैं, व्हाट इज हाइब्रिड कंप्यूटर. फिर इलेवन नंबर का क्वेश्चन आता है कि इंटरनेट और वर्ल्ड वाइड वेब में क्या अंतर है, differentiate between internet and world wide web, इसके अंतर्गत क्वेश्चन है। फिर आता है आपका ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है कि नागरिकों और अन्य हितधारकों को जानकारी और सेवाओं के लिए एकल खिड़की पहुंच प्रदान के हेतु भारत सरकार का कौन सा पोर्टल है, which portal provide a single window access to the information and services provide by the Indian government for citizens and other stakeholder. अब आता है आपका थर्टीन नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि एक आशय को एक बार फेंकने पर एक सम संख्या आने की प्रायिकता क्या होगी? What is the probability of getting an even number in a single throw of a dice, इससे रिलेटेड है। अब आता है फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है जिसके प्रश्नों के उत्तर आपको पंद्रह से बीस शब्दों में देने हैं और यह तीन अंकों का क्वेश्चन है कि शून्य और बीस के मध्य कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं। How many prime number are there between zero and twenty. अब आता है फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन जिसमें three ratio five, five ratio seven, सात और सात रेशियो नाइन का मिश्रित अनुपात क्या है। तो find the compound ratio of three ratio five, five ratio seven और एंड सेवन रेशियो फाइव है। मतलब कि सात तीन अनुपात पाँच, पाँच अनुपात सात और सात अनुपात नौ का मिश्रित अनुपात क्या है, ज्ञात कीजिए, इसका आपको बताना है। फिर क्वेश्चन पूछा गया है कि डॉट्स का पूर्ण नाम क्या है, what is the full form of DOTS. फिर आता है सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन कि अष्टांगिक योग क्या है और what is अष्टांग योग। फिर आता है आपका एटीन नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि यूनिसेफ एक संक्षिप्त टिप्पणी है, write a short notes on UNICEF, और यूनिसेफ पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है आपको। फिर आता है नाइनटीन नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि हरगोविंद खुराना को किस विषय में नोबेल पुरस्कार मिला है, in which subject did Har Gobind Khorana receives Nobel prize. अब आता है ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि चंद्रयान थ्री के लैंडर और रोवर का नाम बताइए, give the names of lander and rover Chandrayaan three. फिर आता है ट्वेंटी वन नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता का क्या है, तो what are what is artificial intelligence, इससे रिलेटेड क्वेश्चन है। फिर क्वेश्चन आता है कि हॉट स्प्रिंग किसे कहा जाता है, व्हाट इज हॉट स्प्रिंग के बारे में बताना है। फिर आता है ट्वेंटी थ्री नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि ऊर्जा के पारंपरिक स्रोतों से क्या तात्पर्य है, what do you mean by conventional source of energy. फिर आता है ट्वेंटी फोर नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय सौर ऊर्जा मिशन जे एन एन एस एम कब प्रारंभ किया गया था, when was Jawaharlal Nehru national solar energy mission started. फिर आता है आपका ट्वेंटी फाइव नंबर का क्वेश्चन कि जैव आवर्धन क्या है, व्हाट इज बायो मैग्निफिकेशन, इसके अंतर्गत क्वेश्चन है। फिर ट्वेंटी सिक्स नंबर का क्वेश्चन आता है कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या है, व्हाट इज मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल. फिर ट्वेंटी सेवन नंबर का क्वेश्चन आता है कि ई वेस्ट क्या है, what is e waste. Twenty eight number का क्वेश्चन आता है कि ऊपरी महाद्वीपीय भूपर्पटी की संरचना क्या है, what is the composition of our continental crust, crust से रिलेटेड क्वेश्चन है। फिर ट्वेंटी नाइन नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है कि आग्नेय शैल को परिभाषित कीजिए, डिफाइन आग्नेय इग्नियस रॉक। फिर थर्टी नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है कि जलवाही स्तर को परिभाषित कीजिए, डिफाइन इन एक्वाइफायर, इससे रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा गया है, जो कि टोटल तीस क्वेश्चन है। और इसमें बीस क्वेश्चन जो पूछे गए हैं वह जो क्वेश्चन है वह बीस क्वेश्चन पाँच नंबर के हैं, जिसमें पूछा गया है कि पहला क्वेश्चन आता है कि उत्तल दर्पण के उपयोगों का वर्णन कीजिए। पहला है उत्तल दर्पण के उपयोगों का वर्णन कीजिए, जिसमें describe the uses of convex mirror. फिर आता है ट्वेंटी टू टू दूसरा नंबर का क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है कि एक रूलर को मुक्त पतन को एक रूलर के को मुक्त पतन के तहत गिराया जाता है, इस रूलर द्वारा इक्कीस सेंटीमीटर की दूरी तय की जाती है। प्रतिक्रिया समय को सेकंड में ज्ञात कीजिए। A roller drop under free fall, the distance travelled by this ruler in 21 centimetre, estimated the reaction time in second. इसके अंतर्गत एक क्वेश्चन आता है। फिर आता है ट्वेंटी थ्री जो थ्री नंबर का क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है कि एन एच थ्री एक लुइस लुइस क्षार और बी एफ थ्री एक लुइस अम्ल क्यों है, समझाइए। Why is N H three a Lewis base and B F three a Lewis acid, explain. फिर आता है ट्वेंटी फोर नंबर का क्वेश्चन, जिसके मतलब कि फोर नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है कि विरंजक चूर्ण के उपयोग लिखिए। Write the uses of bleaching powder. तो ब्लीचिंग पाउडर के आपको यूजेज लिखना है। फिर आता है आपका क्वेश्चन फिफ्थ नंबर का, जिसमें पूछा गया है कि पौधे के भ्रूण पोष या एंडोस्पर्म पर टिप्पणी लिखिए। Write a note on endosperm of plant. फिर आता है आपका सिक्स नंबर का क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है कि स्वास्थ्य और स्वच्छता क्या है, what is health and hygiene. फिर सेवन नंबर का क्वेश्चन आता है कि कंप्यूटर की प्राथमिक मेमोरी क्या है, what is the primary memory of a computer. फिर एट नंबर का क्वेश्चन आता है कि मशीन स्वतंत्र भाषाएं क्या होती हैं, ऐसी भाषाओं में लिखे गए कोड को कंप्यूटर कैसे निष्पादित करता है, what are machine independent language, how is a code written in such language executed by computer. फिर आता है आपका नाइन नंबर का क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया है कि अमन की आयु रवि की आयु के तीन गुना पंद्रह वर्ष अधिक है, यदि अमन की आयु साठ वर्ष है तो रवि की आयु ज्ञात कीजिए। Aman's age is fifteen year more than three times of Ravi's age. If Aman's age is sixty years, find Ravi's age. इससे रिलेटेड क्वेश्चन। फिर आता है टेन नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है कि एक शहर की जनसंख्या में दस परसेंट की वार्षिक दर से वृद्धि होती है और यदि इसकी वर्तमान संख्या बीस हजार है तो दो वर्ष पश्चात शहर की जनसंख्या ज्ञात कीजिए। The population of a city increases by ten percent annually if its present population in twenty thousand. Find the population of the two of the city after two years. फिर आता है आपका क्वेश्चन कि राष्ट्रीय आयुष मिशन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखी है। Write a short notes on national AYUSH mission name के बारे में आपको संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। फिर क्वेश्चन आता है कि पल्स पोलियो टीकाकरण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। Briefly describe pulse polio vaccination. फिर आता है टी आई एफ आर के बारे में संक्षिप्त विवरण दीजिए। Describe briefly T I F R. फिर क्वेश्चन फोर्टीन नंबर का है कि भारत सरकार द्वारा दिए जाने वाले राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार के नाम बताइए। तो give the names of Rashtriya Vigyan Puraskar awarded by government of India. अब आता है फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन, इसके अंतर्गत पूछा गया है कि नगरपालिका ठोस अपशिष्ट ऊर्जा क्रय को कम करने में सहायक हो सकता है। इस पर संक्षिप्त टिप्पणी देना है कि write a short notes on municipal solid waste can help to reduce energy purchase. अब आता है सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि संयुक्त राष्ट्र ऊर्जा क्रियान्वयन रणनीति 2025 पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो write a short notes on UN energy plan of action twenty two twenty five. तो इसके 2025 के संदर्भ में इस पर राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्रीय ऊर्जा क्रियान्वयन रणनीति पर आपको एक टिप्पणी लिखनी है। फिर आता है सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि पर्यावरणीय नैतिकता पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो write a short notes on a environmental ethics के बारे में बताना है। फिर आता है आपका एटीन नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि पवित्र उपवन क्या होते हैं और संरक्षण में इनका क्या योगदान है। तो what are sacred groves, what is their role in conservation, इसके बारे में है। फिर आता है नाइनटीन नंबर का क्वेश्चन कि ग्रेविक सैंडस्टोन का वर्णन कीजिए, describe the greywacke sandstone. फिर आता है ट्वेंटी नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि लोहे अयस्कों के वितरण पर टिप्पणी लिखिए। तो write a notes on a distribution of iron ores के रिलेटेड क्वेश्चन है। अब आता है आपका थर्ड प्रश्न जिसमें दस दीर्घोत्तरीय क्वेश्चनों को दिया गया है जिसके अंतर्गत आपको ग्यारह अंकों के ये प्रश्न है और यह टोटल दस क्वेश्चन है, जिसके अंतर्गत पहला क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है कि ऊर्जा क्या होता है, ऊर्जा क्या है, इसके विभिन्न रूपों का वर्णन कीजिए, रिन्यूएबल ऊर्जा के बारे में विस्तार से चर्चा कीजिए। फिर सेकंड क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि परमाणु हाइड्रोजन परमाणु के लिए बोहर मॉडल के अभिधारणाओं की व्याख्या कीजिए, explain the postulates of Bohr model of four hydrogen atoms. फिर आता है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि प्राकृतिक पादप वृद्धि नियामकों की विस्तार से चर्चा कीजिए, discuss about the natural plant growth regulator in details. फिर आता है फोर्थ नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि सरकार सोशल मीडिया का उपयोग क्यों करती है, why does a government use social media. फिर आता है क्वेश्चन फिफ्थ नंबर का कि निम्न बारंबारता वितरण का बहुलक ज्ञात कीजिए, जिसमें वर्ग अंतराल और बारंबारता दी गई है, क्लास इंटरवल और फ्रीक्वेंसी को दिया गया है, जिसमें वर्ग अंतराल 25 से 30, 30 से 35, 35 से 40, 40 से 45, 45 से 50 और 50 से 55 के बीच का दिया गया है, जिसमें बारंबारता को भी 20, 53, 42, 42, 38 और 36 के सीक्वेंस में दिया गया है, जिसमें आपको बहुलक ज्ञात करना है, इसके फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन को ज्ञात करना है। फिर आता है आपका सिक्स नंबर का क्वेश्चन जिसमें पूछा गया है कि प्राकृतिक चिकित्सा का वर्णन कीजिए, कि describe net naturopathy in details, इसको आपको नेचुरोपैथी के बारे में बताना है। फिर आता है सेवेंथ नंबर का क्वेश्चन कि रिमोट सेंसिंग uh, क्या है, कार्यक्षेत्र के आधार पर इसका वर्गीकरण दीजिए, रिमोट सेंसिंग अनुप्रयोग की सीमा क्या है, what is remote sensing, give its classification based on scope, what are range of remote sensing application. फिर आता है आपका एट नंबर का क्वेश्चन कि भारत के नाभिकीय ऊर्जा कार्यक्रम पर प्रकाश डालिए, कि give an account of India's nuclear energy programme.
फिर आता है नाइन नंबर का क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है कि जैव विविधता संरक्षण से क्या आशा है, इस संबंध में राष्ट्रीय स्तर पर क्या प्रयास किए गए हैं। What is the meant by diversity conservation, what effort have been made at a national level in this regards. फिर आता है क्वेश्चन टेन नंबर का कि पृथ्वी के उत्पत्ति के सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए। Explain verify the theories of the origin of the earth, इससे रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसके पहले जो क्वेश्चन जो जीएस पेपर फर्स्ट का आया, सेकंड का आया, जिसमें पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड करके क्वेश्चन को पूछा गया, इसमें एक साथ ही पूरे क्वेश्चनों को पूछा गया जो कि तीन सौ मार्क्स का रहा। और इसमें जो आपका जो तीसरा प्रश्न रहता है उसके अंतर्गत एक ऑप्शन में क्वेश्चन दे दिया जाता था। तो इस वाला जो थर्ड जीएस पेपर थर्ड का है, इसमें ऑप्शन में कोई क्वेश्चन नहीं दिया है। इसमें जो क्वेश्चन दिया गया है आपको उसी तरीके से उसका आंसर लिखना है। और भी इसी तरीके की वीडियो को देखने के लिए, इस सेशन को लाइक करने के लिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।